साहब, अपनी काव्य यात्रा की शुरुआत करता हूं जिस चीज के लिए मुझे जाना जाता है, क्योंकि हिंदू धर्म में जितना प्यारा उतना ही इस्लाम है, और जितनी पावन रामायण है उतनी पाक कुरान है।
Thank you sir. वाह,
हिंदी उर्दू भाषा दोनों बहनें हैं एक दूजे की, हिंदू सेना मुस्लिम से दोनों से हिंदुस्तान है, हिंदू सेना मुस्लिम से दोनों से हिंदुस्तान है।
जिंदाबाद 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 भूपेंद्र। वाह
लेकिन उसके बाद भी यदि कुछ लोग ऐसी भाषा बोल दे जिससे वो कौम बदनाम हो, जो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम और अब्दुल हमीद की कौम है, जो पांच बार नमाज पढ़ती है और इसलिए पढ़ती है कि मेरा हिंदुस्तान माजरे वतन खुशहाल रहे। उस कौम की बदनामी तब होती है जब दो कोड़ी के लोग ऐसी भाषा बोले कि इस मुल्क में हमारी कौम सुरक्षित नहीं है।
वाह।
तब पढ़ना चाहता हूं उन लोगों के लिए जो हिंदुस्तान में रहते हैं पर गीत उस देश के गाते हैं जिससे पचास ओवर में हमारे बॉलरों के सामने दो सौ रन भी नहीं बनते।
वाह।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब का हमने तुमको अपना माना, रहने को घर बार दिया, लाल चौक से लाल किले तक जाने का अधिकार दिया, राष्ट्रगीत पर तुम चुप बैठे फिर भी तुमको प्यार दिया, और बदले में तुमने मेरी भारत मां पर वार किया। हिंदू और मुस्लिम में बोलो तुमने कैसा भेद किया, और जिस थाली में खाना खाया उस थाली में छेद किया, जिस थाली में खाना खाया उस थाली में छेद किया। मित्रों, आपकी तालियां थोड़ी कमजोर है, इन्हें और उठाना। कुछ लोग, जेएनयू एक विद्यालय होता है साहब, वहां पर एक नारा लगता है कि भारत हम शर्मिंदा हैं और तेरे कातिल जिंदा हैं। उस अफजल की भाषा जब बोलते हैं तब आदरणीय गफ्फार साहब की उपस्थिति में पढ़ना चाहता हूं कि और भी ऊंचा और भी सुंदर, और भी ऊंचा और भी सुंदर, मेरे देश तेरा ये नाम हो जाए, हर हिंदू विवेकानंद हर मुसलमान कलाम हो जाए।
वाह जिंदाबाद।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब उन लोगों के लिए जो भारत के अंदर रहकर भारत मुर्दाबाद के नारे लगाते हैं। ये केलवाड़ा की धरती बताए कि उन लोगों के साथ वो सुलूक होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जो मैं पढ़ना चाहता हूं। कि मंदिर और मस्जिदों में बांटो मत देश को, पूरा हिंदुस्तान मेरा एक कर दीजिए, और सारा देश झूमे नाचे गाए वंदे मातरम, खंड खंड देश को अखंड कर दीजिए।
वाह।
क्या मंदिर और मस्जिदों में बांटो मत देश को, पूरा हिंदुस्तान मेरा एक कर दीजिए, और सारा देश झूमे नाचे गाए वंदे मातरम, खंड खंड देश को अखंड कर दीजिए।
वाह।
और भारत की भूमि और नारे पाकिस्तान के, ऐसे देशद्रोहियों का मुंडदान कर दीजिए।
वाह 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 जिंदाबाद।
जिसके मन में आया जो बोल जाए। पिछले दिनों साहब एक जैन मुनि हुए, वो आज हमारे बीच नहीं है, जिनका नाम होता है तरुण सागर जी महाराज। उन्होंने एक बात कही कि हम ये जो दस दस रुपए की बोतलें पीते हैं, पेप्सी, लिम्का, कोको कोला, इनके अंदर मिलावट आती है, यदि हम इनको पिएंगे नहीं तो बीमार नहीं होंगे। तो एक अभिनेता जिसका नाम होता है शाहरुख खान, वो मंच पर आता है और वह कहता है कि मिलावट तो तुम्हारी गाय माँ के दूध में भी आती है।
हाँ हाँ हाँ।
जब एक अभिनेता दस रुपए की बोतल की तुलना मां के दूध से कर दे तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चुप रह सकता है, प्रिंट मीडिया चुप रह सकता है, पर वो कवि चुप नहीं रह सकता जो अमजद भाई और कमल जी मनोहर की उपस्थिति में काव्य पाठ करता है।
स्वागत स्वागत बोलो।
तब मैं जवाब देता हूं, ताकत आपकी चाहता हूं। क पिछले दिनों अखबार में खबर आई जिसने ठंडा बनाने वालों की नींद उड़ाई, तो स्वदेश फिल्म बनाने वाला एक अभिनेता शाहरुख खान मंच पर आया और जनता को संबोधित करते हुए बोला कि यदि मुझे भारत में पेप्सी नहीं पीने दी जाएगी तो मैं अमेरिका जाकर पीऊंगा, और पेप्सी तो मेरी आत्मा है, मैं इसके बिना कैसे जीऊंगा। उसने कहा कि वर्तमान में पेप्सी तो शुद्ध है पर मां के दूध में मिलावट आती है।
हाँ।
उसने कहा कि वर्तमान में पेप्सी तो शुद्ध है पर मां के दूध में मिलावट आती है। तब मैंने कहा, मैंने कहा तेरी मां डेयरी पे जाती है इसीलिए दूध में मिलावट आती है।
वाह वाह, जिंदाबाद।
मैंने कहा, मैंने कहा तेरी मां डेयरी पे जाती है इसीलिए दूध में मिलावट आती है। और यदि, और यदि मां के दूध में मिलावट होती तो जो हंसता है भारत वो कभी ना हंसता, वो हमेशा रोता और मर जाता उदय सिंह, पर पन्ना धाय का बेटा आज भी जिंदा होता, पर पन्ना धाय का बेटा आज भी जिंदा होता।
वाह, क्या बात है भूपेंद्र, बहुत ही बढ़िया।
क्योंकि जिसके मन में जो आए वो बोल जाए। मित्रों, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि ये घटनाएं क्यों हो जाती है, किसी की इतनी हिम्मत कैसे हो जाए कि भारत के अंदर भारत मुर्दाबाद बोल दे। तब कहना चाहता हूं साहब, राजनीतिक दुशाले उतार कर मेरी बात को सुनना, क्योंकि मेरा इतना सा परिचय है। मैं चंद खनकते सिक्कों के लिए कविता गान नहीं करता और अपने मुंह से मैं ताली की यारो मांग नहीं करता, क्योंकि कोई चमकता गोला यारो रवि नहीं हो सकता है और चंद चुटकले गाकर कोई कवि नहीं हो सकता।
क्या बात है, जिंदाबाद।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब, हमारे यहाँ अधिकतर मास्टर बैठे हुए हैं।
वाह,
अमजद भाई कुछ मास्टर है, कमल जी मास्टर है। भाई साहब वो आपकी उम्र थी जब मास्टर बन गए।
हाँ,
आज में बहुत स्थिति खराब है, मेरे युवा बैठे हुए हैं। कुछ दिनों पहले एक परीक्षा हुई साहब जिसका नाम था रिट का पेपर।
हाँ,
उस रिट के पेपर के अंदर साहब परीक्षा केंद्र के बाहर वो वो चीजें खुलवा ली गई बेटियों से जो कम से कम एक महिला मुख्यमंत्री के राजस्थान में तो नहीं खुलवानी चाहिए थी।
क्या बात है, जिंदाबाद।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब कि राम समंदर पार गए, प्रेरणा दीदी, राम समंदर पार गए तब रावण जैसे हारे थे, अर्जुन के गांडीव से हमने बहुत निशाने मारे थे, हम सारी दुनिया जीत चुके पर ब्लूटूथ से हारे थे, जब रिट के पेपर में नारी ने मंगलसूत्र उतारे थे।
क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद।
जब रिट के पेपर में नारी ने मंगलसूत्र उतारे थे, माना कि तुम रानी हो, तुम राजा की महारानी हो, तुम ग्वालियर की बेटी हो तो जयपुर की महारानी हो, लेकिन मैडम तेरी नीति कायरता से भारी है, वादे कर कर भूल चुकी हो, ये कैसी लाचारी है, और चंद वोट के खातिर तेरा राज बचाना जारी है, और देख तुम्हारे शासन में शेरों से चूहे भारी है।
वाह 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 वाह,
लेकिन मित्रों, कवि हूं, अपना धर्म निभाता हूं, कोई राजनीतिक दल का प्रचारक नहीं हूं। कुछ दिनों पहले आपने घटना देखी, संसद के अंदर एक आदमी दौड़ा दौड़ा आया, भारत के प्रधानमंत्री को गले लगा लिया।
वाह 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 वाह।
बहुत अच्छी बात है यार, अच्छी परंपरा है। लेकिन थोड़ी देर बाद कुर्सी पर बैठा और जो नहीं मारनी थी वो मार दी,
वाह क्या बात है।
आंख मार दी साहब। मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि अब तक वो आंख सही जगह मारी होती तो मैडम को एक प्यारी सी बहू मिल जाती।
वाह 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 वाह।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब कि आंख नहीं मारी तुमने तो पूरा भारत मारा है, आंख नहीं मारी तुमने तो पूरा भारत मारा है, संसद के दोनों गालों पर तुमने चांटा मारा है, पूरी भारत शर्मिंदा है, पूरा भारत आ रहा है और सवा करोड़ के भारत को यह हरकत नहीं गवारा है। अरे तुम राजीव के बेटे हो तो इंदिरा जी के पोते हो और वंशवाद की खाट बिछाकर बड़े दिनों से लेटे हो। जब मोदी को जाना होगा तब मोदी चल जाएंगे, फूल कमल के मुरझाने होंगे तो मुरझा जाएंगे, लेकिन इतनी जल्दी क्या है मोदी को भिजवाने की और लाल किले के ऊपर फिर से मौनी बाबा लाने की,
वाह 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 वाह।
लाल किले के ऊपर फिर से मौनी बाबा लाने की। क्योंकि मित्रों मोदी जी को हम लेकर भी आए। मुझे आज भी याद आता है, मैं खुद एक कविता मैंने लिखी साहब, जब हिंदुस्तान के दो सैनिकों के शीश काटे गए। पता नहीं है कवि का धर्म था या नहीं था, पर मैंने लिखा, मैंने कहा मनमोहन सिंह जी कार्रवाई करो, हमारे सैनिकों के भी शीश काट के लाओ। आप समझ रहे होंगे शीश काट के ले गए पाकिस्तान वाले, क्या किया होगा, क्या किया होगा। मैं कल्पना करता हूं अगर आपको लगे कि वाकई उन सैनिकों के शीशों का ये किया होगा, तो पीछे के लोगों ने अभी तक भी तालियां नहीं बजाई है, वो तालियां देखना चाहता हूं और मेरी कविता को शुरू करना चाहता हूं। वो साहब उन शीश को काट कर ले गए और अपनी अम्मी जान से कहा, अम्मी जान, अम्मी जान, ये हिंदुस्तान के सैनिकों के शीश है। अम्मी जान, अम्मी जान, ये हिंदुस्तान के सैनिकों के शीश है, जिन्होंने कटना तो स्वीकार कर लिया पर झुकना स्वीकार नहीं किया। लेकिन प्रधानमंत्री बदल जाए, छप्पन इंच के सीने की सरकार भी देख ली, शीश तो अब भी कट रहे हैं मित्रों। तब सरकार बदलने का फायदा क्या हुआ? तब bhupendra rathore पढ़ना चाहता है कि वो जमीनें लौटा दी तुमने जहां शहीदों का खून गिरा, वो जमीनें लौटा दी तुमने।
स्वागत स्वागत।
मित्रों एक गठबंधन किया उन्होंने, मैंने कविता लिखी, मुझे पता नहीं है दिल्ली तक कैसे पहुंची, लेकिन कविता के पंद्रह दिन के बाद जम्मू कश्मीर में समर्थन वापस ले लिया मोदी जी की सरकार ने।
वाह वाह वाह।
और एक ऐसे व्यक्ति का नाम लेकर कविता पढ़ी जिसके सम्मान में केलवाड़ा की तालियां देखना चाहता हूं। तब मैंने क्या लिखा, जब इनका गठबंधन था, शीश कट रहे थे और ये आतंकवादियों की सरकारों को समर्थन दे रहे थे, तब पढ़ता हूं कि छप्पन इंची सीने की ताकत जम्मू में दिखलाते, छप्पन इंची सीने की ताकत जम्मू में दिखलाते, अरे सूरज बनकर आप चमकते, वो चंदा तारे छिप जाते, और वो आतंकी छोड़ रहे थे, तुम गठबंधन ठुकराते, उस दिन मोदी तुम भारत के बाल ठाकरे कहलाते।
स्वागत।
उस दिन मोदी तुम भारत के।
वाह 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 वाह।
तब पढ़ना चाहता हूं साहब कि वो जमीनें लौटा दी तुमने जहां शहीदों का खून गिरा। अरे क्यों लड़वाया उनको पाक से पाक तुम्हें जब प्यारा था। नहीं चाहिए सोना चांदी, जिंदा उनको लौटा दो, और जिंदा उनको लौटा नहीं सकते तो छीनी जमीनें ला दो।
वाह।
क्योंकि खादी वालों ने किए थे वादे उनसे बड़े बड़े, अपने ही वीरों को देखा कुर्सी पर ही पड़े पड़े, मर भी रहे थे लड़ भी रहे थे, नाम हिंद का जपते थे, हिंद देश के वीर लाडले वो ना पीछे हटते थे। पर देश की इनको क्या चिंता है, देश से इनको क्या लेना, और विधवाओं को दे दो पैसे अर्थी को जलवा देना, विधवाओं को दे दो पैसे अर्थी को जलवा देना।
हाय हाय।
और जो करते हैं ऐसी बातें, जो करते हैं ऐसी बातें, हम उनको वोट चंडाते हैं। अरे जिनसे अपना घर न चला हम उनसे देश चलाते हैं।
वाह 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 वाह।
क्योंकि वीरों वाली इस धरती पर वीर जगाने आया हूं। मैं तो कविता के चक्कर में शिखर वार्ता लाया हूं। अपनी कविता के शब्दों से तुमको घायल करता हूं। हर सुनने वाले के दिल में द्रास कारगिल भरता हूं। शिखर वार्ता थी मजबूरी, मैं इसकी बातें करता हूं। मुशर्रफ के चरणों में शीश नहीं उतरता हूं, क्योंकि कुछ लोगों ने मुशर्रफ को उल्टा भारत घुमा दिया। अरे जलियांवाला बाग दिखाते ताजमहल क्यों दिखा दिया?
वाह, जिंदाबाद।
जलियांवाला बाग दिखाते ताजमहल क्यों दिखा दिया? जिनसे अपना घर न चला हम उनसे देश चलाते हैं। और ऐसे ही तेरा हाल रहा तो कौन वतन पर जाएगा? हर सैनिक तो पहन के कुर्ता नेता ही बन जाएगा। अरे तुम जाते जहां वोट मांगने, ये पुत्र मांगने जाती है, कर कर के मुरादे और मन्नते ये बेटे को पाती है। और वही बेटा जब भेज दिया है देश की सेवा करने को, और इनके बेटे करे मॉडलिंग देश के हीरो बनने को।
वाह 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 वाह।
इनके बेटे करे मॉडलिंग देश के हीरो बनने को। और राखी का जब दिन आया तो कथ पहुंच गया मां के द्वारे, कब पिंकी तुम राखी को रख दो भाई तुम्हारा नहीं रहा रे।
हाय हाय।
कल्पना करना साहब, जिस शहीद की लाश घर में आई हो उस पर क्या बीतती होगी। नेतागिरी करना बहुत आसान है साहब, लेकिन शहीदों पर वोट मांगना बहुत मुश्किल काम है, बड़ी आसानी से मांग लेते हैं ये लोग। कह राखी का जब दिन आया तो खत पहुंच गया मां के द्वारे, पिंकी तुम राखी को रख दो भाई तुम्हारा नहीं रहा रे। और इतना क्या सुनना था यारो, वो तो जरा भी हिल न सकी, देने वाली जन्म और जननी माँ बेटे से मिलने चली। उस दिन यारो अर्थी उठी थी नर नारी के नाम की, और ऐसे नेताओं से तो अच्छी मिली मौत भगवान की। और जाते जाते मीमा बोली कि नाम न हिंद का मिटने देना, और जितने बेटे करे वो पैदा सभी हिंद को दे देना, जितने बेटे करे वो पैदा सभी हिंद को दे देना।
वाह वाह। हिंद को दे देना।
अंतिम पंक्तियां पढ़कर जाना चाहता हूं साहब। यह एक बड़े संगठन का नाम लिया गया आरएसएस। उन लोगों की पवित्र भावनाओं की बात कर कर जाना चाहता हूं साहब। भारतीय जनता पार्टी हर चुनाव में मंदिर बनाने की कोशिश करती है, पर पता क्या चुनाव के बाद वो मिस्त्री लेबर कहां भाग जाते हैं।
वाह।
तब पढ़ना चाहता हूं और पंक्तियां पढ़कर अपना स्थान ग्रहण करता हूं और आपकी मोहर लगनी चाहिए कि एक कवि सच बात कहकर इस केलवाड़ा की धरती पर गया है, क्योंकि यारों मुझको शौक नहीं है दरबारों में जाने का। कमल भाई साहब, यारों मुझको शौक नहीं है दरबारों में जाने का, राजमहल में जाकर मेरे मस्तक को झुकवाने का।
हाँ।
मैं दिनकर का वंशज हूं, दिनकर की गाथा गाऊंगा। मैं दिनकर का वंशज हूं, दिनकर की गाथा गाऊंगा और सोती सोती जनता को भी आज जगा कर जाऊंगा। और जब तक मुझ में सांस रहेगी मैं तब तक चिल्लाऊंगा और जिस दिन मेरी कलम रुकेगी मैं उस दिन मर जाऊंगा। तब पढ़ना चाहता हूं साहब का मैं उनसे भी कहता हूं जो रामलला की गाते हैं।
वाह, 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 वाह।
दीपक भैया, मैं उनसे भी कहता हूं जो रामलला की गाते हैं, रामलला तो तेरे मेरे मन के अंदर आते हैं। जो जिन्ना की बात करे वो राम नहीं कह सकते हैं। जिनके दिल में जिन्ना है तो राम नहीं रह सकते हैं। या तो तुम दिल्ली में रह लो या पिंडी में मौज करो, रामलला को चाहते हो तो रामलला सी सोच करो। अरे मंदिर की ईंटें मांगी थी और मंदिर का चंदा था, और राम राम पर वोट मांगना यारों के साथ धंधा था। मंदिर की ईंटें मांगी थी और मंदिर का चंदा था, राम नाम पर वोट मांगना यारों कैसा धंधा था। पर जब दिल्ली की गद्दी देखी तो सपनों में झूल गए। अरे रामलला ने दिल्ली दी थी, रामलला को भूल गए।
वाह, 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 वाह।
रामलला ने दिल्ली दी थी, रामलला को भूल गए।